हाय फ्रेंड्स, आज मैं एक एंटीबायोटिक टैबलेट का रिव्यू करने जा रहा हूँ। यूरिनरी ट्रैक्ट यानी मूत्र मार्ग के इन्फेक्शन को रोकने के लिए इस मेडिसिन को लेने की एडवाइस की जाती है। Furobest 100 milligram tablet SR brand name से यह मार्केट में उपलब्ध होता है। डॉक हील फार्मा प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा इसका प्रोडक्शन किया जाता है। कीमत की अगर बात करें तो 10 टैबलेट का एक स्ट्रिप मार्केट में सेवेंटी नाइन रुपीज़ का उपलब्ध होता है। फ्रेंड्स, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशंस आप तक आ जाएं और आप मेरा कोई भी वीडियो को मिस ना करें। अगर आपने इस प्रोडक्ट को इस्तेमाल किया है तो आपके क्या-क्या एक्सपीरियंसेस रहे हैं कमेंट सेक्शन पर लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। आइए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। तो फ्रेंड्स, इस टैबलेट में नाइट्रोफ्यूरेंटोइन 100 मिलीग्राम की मात्रा में उपलब्ध होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ वैकल्पिक ब्रांड्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, यूरिफर 100 मिलीग्राम टैबलेट जिसे स्टेडमेड प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। यूटैब 100 मिलीग्राम टैबलेट जिसे West Coast Pharmaceuticals Works Limited के द्वारा बनाया जाता है। यूटी चेक 100 मिलीग्राम टैबलेट जिसे La Renown Health Care Private Limited के द्वारा बनाया जाता है। यूरिटॉप 100 मिलीग्राम टैबलेट जिसे Astrum Health Care Private Limited के द्वारा बनाया जाता है। और यूरिसन टैबलेट जिसे लिफोर्ड हेल्थ केयर लिमिटेड के द्वारा बनाया जाता है। फ्रेंड्स, मार्केट में मिलने वाले सेम कंपोजिशन के साथ उपलब्ध है कुछ ऐसे डिफरेंट ब्रांड्स होते हैं जिन्हें आप इस मेडिसिन के न मिलने की स्थिति पर परचेस करके अपना काम चला सकते हैं। आपको इफेक्ट सेम मिलेगा क्योंकि इनके अंदर का साल्ट या मॉलिक्यूल सेम होता है। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन के कुछ प्रमुख इस्तेमाल के बारे में। तो फ्रेंड्स, बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होने वाला जो कॉम्प्लिकेशन होता है, जो प्रॉब्लम होती है, जनरली यूरिनरी ट्रैक्ट की मैं अगर बात करूं तो उसके लिए इस मेडिसिन को देने की एडवाइस की जाती है। यूरिनरी ट्रैक्ट पर यह मेडिसिन बहुत अच्छा वर्क करती है और बैक्टीरियल इन्फेक्शन के कारण होने वाले जो प्रॉब्लम्स होती है उससे आपको निजात दिलाती है। अब देखते हैं फ्रेंड्स यह मेडिसिन के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो फ्रेंड्स, नोजिया का होना, वोमिटिंग का होना और डायरिया का होना इसके कुछ कॉमन साइड इफ़ेक्ट के रूप में नोट किए गए हैं। अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन को इस्तेमाल कैसे करना चाहिए। तो फ्रेंड्स, आपके डॉक्टर के द्वारा सुझाए गए निर्देशों का आपको पालन करना चाहिए। डोज और ड्यूरेशन के अनुसार ही मेडिसिन का इस्तेमाल करना चाहिए। इस मेडिसिन को साबुत निगलना चाहिए, इसे तोड़ना, कुचलना, पीसना या चबाना नहीं चाहिए। इस मेडिसिन को गैस्ट्रिक अपसेट से अगर आप बचना चाहते हैं तो खाना खाने के पश्चात ही आपको मेडिसिन का सेवन करना चाहिए। अब देखते हैं फ्रेंड्स ये मेडिसिन काम कैसे करती है। तो फ्रेंड्स, जैसा मैंने आपको पहले ही बताया, यह एक एंटीबायोटिक कैटेगरी की मेडिसिन है और यह पेशाब के रास्ते में या जो यूरिनरी पूरा ट्रैक्ट होता है और यूरिनरी ट्रैक्ट से जुड़ी जितने भी कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उनको दूर करने के लिए इस मेडिसिन को उपयोग करने की एडवाइस की जाती है। अगर किसी प्रकार का बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो यह दूर होता है। बैक्टीरिया की जो कवरिंग होती है, उसकी जो सेल वॉल होती है उसे डिस्ट्रॉय कर देती है और इस प्रकार बैक्टीरिया जीवित नहीं रह पाता, जिसके कारण आप अपने लक्षणों में धीरे धीरे करके राहत महसूस करने लगते हैं।
अब देखते हैं फ्रेंड्स इस मेडिसिन से जुड़ी कुछ अन्य बातों के बारे में। तो फ्रेंड्स इस मेडिसिन का, का इस्तेमाल आपको विशेष प्रकार की यूरिनरी ट्रैक्ट के इन्फेक्शन के इलाज और रोकथाम के लिए आपको लेने को इस मेडिसिन की एडवाइस की जाती है। एक बात मैं आपको बता देना चाहता हूँ फ्रेंड्स, अगर आप मेडिसिन ले रहे हैं और अगर आपके सिम्टम्स में यानी लक्षणों में कमी आ रही है, आप राहत महसूस कर रहे हैं, उसके पश्चात भी आपको मेडिसिन को बीच में बंद नहीं करना चाहिए, अचानक से ड्रॉप नहीं करना चाहिए। आपको मेडिसिन का पूरा कोर्स करना चाहिए, इसके पश्चात ही मेडिसिन को लेना बंद करना चाहिए डॉक्टर के एडवाइस के पश्चात। अगर आप ऐसा करते हैं यानी आप बीच में मेडिसिन लेना बंद करते हैं तो मेडिसिन आपके लिए रेजिस्टेंस हो सकती है और फिर दोबारा इसी तरह की स्थिति उत्पन्न होने पर यह मेडिसिन दोबारा से आपको वर्क नहीं करेगी और आप परेशानी में फंस सकते हैं। इस मेडिसिन को मैंने आपको पहले ही बताया, नोजिया, वोमिटिंग या किसी प्रकार के गैस्ट्रिक अपसेट से बचने के लिए आपको भोजन के पश्चात लेना चाहिए। मेडिसिन को लेने के बाद अगर आपके पेशाब का रंग गहरा पीला हो जाता है या भूरा हो जाता है या लाल कलर का पेशाब आता है तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में परामर्श करना चाहिए। हालाँकि इसमें कोई प्रकार की चिंता की बात नहीं रहती क्योंकि यूरिन आउटपुट इस प्रकार का हो सकता है, गहरा पीला या भूरे रंग का आपका यूरिन हो सकता है। परंतु अगर आपका यूरिन लाल टर्न होता है या गुलाबी कलर का आता है तो फिर यह हेमेचूरिया का लक्षण हो सकता है। पेशाब में रक्त मिलकर आना यह एक कंडीशन कहलाती है। इसके बारे में आपको डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। आपके डॉक्टर ने जितना इस मेडिसिन को बताया है उतना ही आपको लेना चाहिए। बहुत जल्दी ठीक होने के चक्कर में आपको मेडिसिन के डोज को एक्सीड कभी भी नहीं करना चाहिए। अगर आप मेडिसिन के कोई डोज भूल गए हो तो जितना जल्दी हो सके आपको मेडिसिन के डोज को ले लेना चाहिए। परंतु अगर अगली खुराक का समय हो गया हो तो डबल डोज नहीं करना चाहिए और जो रूटीन शेड्यूल है उस पर ही मेडिसिन को आपको लेना चाहिए। अब देखते हैं फ्रेंड्स कि इस मेडिसिन को लेने के दौरान अगर आप अल्कोहल लेते हैं तो क्या होता है। तो फ्रेंड्स अगर आप इस मेडिसिन को लेने के दौरान अल्कोहल लेते हैं तो फ्लशिंग के सिम्टम्स बढ़ सकते हैं, हार्ट रेट बढ़ सकता है, जी मिचलाना जैसे लक्षण हो सकते हैं, छाती में दर्द हो सकता है, ब्लड प्रेशर जैसे कम हो जाना जैसे ये लक्षण आपको आ सकते हैं। तो इससे बचने के लिए यही करना चाहिए कि आपको मेडिसिन लेने के दौरान अल्कोहल का सेवन नहीं करना चाहिए। गर्भावस्था में अगर आप हैं या स्तनपान करा रहे हैं तो आपको बेहतर होगा कि डॉक्टर से परामर्श करें, इसके पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। ड्राइविंग मोड की अगर मैं बात करूं फ्रेंड्स तो जब आप इस मेडिसिन को ले रहे हैं तो उस समय पर उनींदापन जैसी स्थिति देखने को मिलती है और बेहतर होगा कि आप ड्राइविंग या हैवी मशीनरी का वर्क ना करें। किडनी रोग और लीवर रोग से जुड़ी किसी समस्या का अगर आप सामना कर रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर से उचित परामर्श करें, इसके पश्चात ही मेडिसिन का सेवन करें। तो फ्रेंड्स ये था एक छोटा सा रिव्यू मेडिसिन के ऊपर। मैं उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। सिर्फ वीडियो के आधार पर मेडिसिन का सेवन ना करें, यह आपके लिए नुकसानदायक हो सकता है। इस वीडियो में बस इतना ही। किसी अन्य अच्छे इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ आपसे फिर मुलाकात करता हूँ। तब तक के लिए गुड बाय। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।